Yes bank क्या Yes Bank में रिवर्सल हो चुका है और Yes Bank एक नई तेजी की तरफ जा रहा है? क्या Yes Bank की उल्टी गिनती जो रिवर्सल वाली गिनती थी वो खत्म हो चुकी है और अब नई गिनती, एक नई रेस में Yes Bank अपना पार्ट लेने वाला है? क्या है Yes Bank से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स? आज के इस वीडियो में सबसे पहले मैं आप सभी के साथ पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स Yes Bank से रिलेटेड शेयर करूंगा। उसके बाद मेरी पर्सनल ओपिनियन दूंगा कि यहाँ पे just for education and information purpose मेरी पर्सनल ओपिनियन क्या है, मैं यहाँ पे पर्सनली खुद क्या करने वाला हूं वो शेयर करने की कोशिश करूंगा। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C S, C F P, L L B. Open for all Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप चाहे तो Invest Aaj For Kal के ओपन फॉर ऑल टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। यह है उसका स्क्रीनशॉट। ऑलमोस्ट 60,000 से ऊपर मेंबर्स बन चुके हैं। अगर आपको लगे यूजफुल तो आप भी इसका पार्ट बन सकते हैं। Invest Aaj For Kal के नाम से आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं एक एक पॉइंट समझना Yes Bank से रिलेटेड। सबसे पहले तो कुछ पॉजिटिव पॉइंटर्स को समझ लेते हैं। लगभग पांच पॉइंटर्स है जिसके बेसिस में Yes Bank में जो हल्का फुल्का रिवर्सल आपको दिख रहा है और Yes Bank थोड़ा स्ट्रांग दिख रहा है, उसके कारण समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले 50,000 करोड़ की स्पेशल लिक्विडिटी आरबीआई की तरफ से Yes Bank को दी हुई थी और Yes Bank ने यह पैसा वापस कर दिया है कि यार अब मुझे ये रिक्वायर्ड नहीं है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान से समझिएगा, हम एक एक पॉइंट सारे डिस्कस करेंगे डिटेल में। Yes Bank SBI Yes Bank को लेने की बात कर रही थी और समझ रही थी कि Yes Bank का एसबीआई में मर्जर हो जाएगा। इसकी एब्सोल्युटली नो बोल दिया Yes Bank ने मैनेजमेंट ने और कहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। देखिए, जब भी एक छोटी कंपनी का बड़ी कंपनी में मर्जर होता है ना, तो छोटी कंपनी बहुत ज्यादा दिक्कत में रहती है, उसके वैल्यूएशंस कम आते हैं और एक बड़ी कंपनी को फायदा होता है। अगर Yes Bank एसबीआई में मर्ज होता ना तो काफी दिक्कतें Yes Bank के शेयरहोल्डर्स को आ सकती थी, बट इसको कंफर्म करते हुए कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा, Yes Bank के टॉप मैनेजमेंट ने ऑफिशियल डिक्लेरेशन दे दी है, तो ये सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। Third important point, business cost की बात करी जाए तो लेटेस्ट क्वार्टर में बिजनेस कॉस्ट ऑलमोस्ट 20% तक Yes Bank ने कम करने की कोशिश करी है। देखिए, प्रॉफिट बढ़ाने का सिंपल सा तरीका होता है, या तो प्रॉफिट बढ़ा दिया जाए, प्रॉफिट बैंक के केसेस में क्या होता है, नेट इंटरेस्ट मार्जिन बढ़ा दिया जाए, या फिर कॉस्ट घटा दी जाए। यहां पे इन्होंने कॉस्ट घटाने का काम अच्छा किया है, सो ये एज अ पॉजिटिव साइन रखा जा सकता है, बट इस चीज पे ध्यान रखना जरूरी है। कई बार कॉस्ट इसलिए भी घटानी पड़ती है क्योंकि ब्रांचेस अपने आप बंद हो रही है। हमें यह चीज समझनी जरूरी है कि जो जिसकी क्लैरिटी हमें आने वाले क्वार्टर्स में देखनी पड़ेगी। सिंपल एक क्वार्टर में जो बिजनेस कॉस्ट कम हुई है उससे हमें कोई इन्फ्लुएंस निकालना नहीं चाहिए, बट भी समझा जाए, फिर भी थोड़ा बहुत समझा जाए तो ये एक पॉजिटिव साइन की जैसे हम ले सकते हैं। नेक्स्ट और मेजर इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ क्या है, Yes Bank के टॉप मैनेजमेंट ने कहा है कि वो अब आने वाले समय में रिटेल सेगमेंट पे, रिटेल लोन्स पे फोकस करेंगे। जब भी देखिए, जिस भी बैंक को अगर रिटेल सेगमेंट जिसका स्ट्रांग होना, वो बैंक काफी अच्छा स्ट्रांगली परफॉर्म करता है। जैसे कि एग्जांपल है इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक में रिटेल सेगमेंट बहुत स्ट्रांग है और उम्मीद है कि आने वाले समय में और स्ट्रांग किया जाएगा, तो वो बैंक स्ट्रांग रहता है। Yes Bank की भी यही कोशिश है। अभी अराउंड 45% रिटेल सेगमेंट है जिसको बढ़ा के लगभग 60 परसेंट तक करने की कोशिश कर रहे हैं। एक चीज समझेगा, जब भी कोई एक बड़ी कॉर्पोरेट एचएनआई सेगमेंट में लोन दिया जाता है और एक डिफॉल्ट करता है ना, बैंक को बहुत इंपैक्ट करता है। और जब रिटेल में लोन दिया जाता है दो लाख, पांच लाख, दस लाख, पचास लाख तक, तो वो लोन अच्छे रहते हैं बैंक की टोटल ओवरऑल हेल्थ के लिए। तो ये एक पॉजिटिव साइन है। इसी के साथ साथ इनकी कोशिश है कि जो लोन की ग्रोथ रेट है लगभग टेन परसेंट से ये ग्रो करने की कोशिश करेंगे इस साल, और नेक्स्ट ईयर ये कोशिश करेंगे ट्वेंटी परसेंट से लोन बुक को ग्रो करने की। पॉजिटिव साइन है और ये होता है एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज जो हमें ध्यान रखनी जरूरी है। अब चलते हैं लास्ट और फिफ्थ पॉइंट पे। पहले ये पांच पॉइंट समझेंगे, फिर मेरा पर्सनल क्या ओपिनियन हो रहा है उसको समझने की कोशिश करेंगे। फिफ्थ और लास्ट पॉइंट ये है कि प्रशांत सर जो एमडी और सीईओ है yes bank में, उन्होंने एक सेपरेट टीम बनाई है जो पुराने जो बैड लोन्स हो चुके हैं उनकी रिकवरी के लिए काफी कोशिश करेंगी और उम्मीद ये लगाई जा रही है कि अगले दो से तीन साल में अच्छी रिकवरी की पॉसिबिलिटीज इन्हें लग रही है। I hope अभी तक आप ये पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट yes bank से रिलेटेड समझ पाए होंगे। इससे पहले कि हम आगे जाए, अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में जीरोधा अलाइस ब्लू दोनों के डीमैट अकाउंट ओपनिंग लिंक्स है जिसके साथ आप कंफर्टेबल और डीमैट खुला सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ही प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस भी है जिसमें हम काफी एडिशनल चीजें और अपडेट्स डालते हैं, आपके लिए यूजफुल हो सकता है। उसी के साथ साथ आप चाहे तो ज्वाइन बटन membership कंसिडर कर सकते हैं। मेंबर्स को जो हम प्राइवेट चैनल पर शेयर करते हैं वो तो सारा चीज शेयर करते ही है थ्रू यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट। उसके अलावा और भी चीजें हम समझाने की, सिखाने की कोशिश करते हैं, कैसे मार्केट बिहेव करता है और क्या हमें लगता है उसके बेसिस पे इंफॉर्मेशन और एजुकेशन से रिलेटेड काफी इंपॉर्टेंट चीजें हम सिखाने की कोशिश करते हैं, आपके लिए यूजफुल हो सकता है। अब समझते हैं yes bank में हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली बात, मैं पर्सनली अब यहाँ पे अभी फॉर द टाइमिंग, देखिए अभी तक जो हमने पांच पॉइंट डिस्कस करे ना, ये सारे फ्यूचरिस्टिक पॉइंट है, एक फ्यूचर की स्टोरी है जिसके बेसिस पे आज मार्केट पॉजिटिवली रिएक्ट कर रहा है yes bank को लेके। मुझे पर्सनली स्टोरीज पसंद नहीं है, मुझे फंडामेंटल साउंड सामने दिखेंगे तभी मैं उसमें इन्वेस्ट करने का प्लान करता हूं। स्टोरीज के बेसिस पे मैं इन्वेस्ट करने का प्लान नहीं करता, जैसा कि आप सभी को पता है। इसीलिए जब तक ये जो स्टोरीज है ये क्रिस्टलाइज नहीं होती, मैं ये नहीं कह रहा कि यार yes bank बिल्कुल ही खराब है। अगर आने वाले समय में जो ये कोशिश कर रहा है, जो ये पॉइंटर्स बता रहा है, ये क्रिस्टलाइज होते हैं और एक्चुअली अप्लाई हो पाते हैं और Yes Bank actually fundamentally sound stock company हो पाती है, तब हम इसमें लेने की बात कर सकते हैं। बट जब तक मेरे सामने मुझे रिजल्ट्स नहीं दिखेंगे, मैं इसमें पर्सनली इन्वेस्टमेंट का प्लान नहीं करूंगा। उसी के साथ साथ अगर आपका ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट हो रखा है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल आता है सेवनटीन रुपीस का और सेकंड लेवल आता है सेवनटीन पॉइंट नाइन जीरो से एटीन रुपीस का। ये दो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल आते हैं जो हमें ध्यान रखना जरूरी है। काफी बार इसमें इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस मिला है और यहां से yes bank में रिवर्सल आया है। हम ये समझे कि मैं पर्सनली इसमें कोई ओवर एग्रेसिव होकर इन्वेस्टमेंट करूंगा या प्लान करूंगा, अभी ऐसा कोई दूर दूर तक प्लान नहीं है। This I am sharing only for information and educational purpose. Final decision होगा आपका। मैंने आपको इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल भी बता दिए, 17 का फर्स्ट आता है और 17.90 से 18 का सेकंड रेजिस्टेंस लेवल आता है, जिससे काफी बार पलटी खाया है। इसी के साथ साथ ना yes bank अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर भी रखा है ना, एक चीज पे ध्यान रखिएगा, Yes bank के वॉल्यूम्स पे डेली ध्यान रखिएगा। अगर किसी भी दिन वॉल्यूम के साथ सेलिंग स्टार्ट हो, पहले जने आप होने चाहिए अगर आपको एग्जिट लेनी है तो। अगर आपने एग्जिट नहीं ली, एक बार वॉल्यूम के साथ सेलिंग स्टार्ट हुई तो हमारे लिए काफी दिक्कतें हो सकती है। अभी ऑफ लेटली वॉल्यूम काफी कम है तो अभी टेंशन की बात नहीं है, बट कभी भी कभी भी वॉल्यूम के साथ सेलिंग हो, मतलब प्रीवियस जैसे ऑलमोस्ट थ्री फोर टाइम्स तक के वॉल्यूम्स हो जाए और सेलिंग प्रेशर आए और Yes Bank टूटने लगे, हमें वहां पे एग्जिट ले लेने की है। ऐसे शेयर्स में जो ऑपरेटर ड्रिवन होते हैं वहां पे एग्जिट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हमने एग्जिट ना ली तो हम कई बार फंसने की कोशिश हो जाती है। उसी के साथ साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आई होप मैं आपकी जितनी भी Yes Bank रिलेटेड क्वेरीज थी सॉल्व कर पाया होऊंगा। Happy investing and happy trading and have a superb day ahead. See you very soon.